नमस्कार, hill quest न्यूज चैनल में आपका स्वागत है। मैं शिल्पा शर्मा हाजिर हूं आज की खबरों के साथ। तो चलिए देखते हैं आज की खबरें। हिमाचल में अब 5-डे वीक, धार्मिक आयोजनों पर बैन, सभी दफ्तरों में आधा स्टाफ ही आएगा। हिमाचल में कोरोना संक्रमण की रफ्तार को देखते हुए प्रदेश सरकार ने बंदिशों में और बदलाव किया है। रविवार को मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई बैठक में लिए गए फैसलों के अनुसार हिमाचल में अब सरकारी दफ्तर 5-डे वीक व्यवस्था पर चलेंगे, यानी शनिवार और रविवार को ये दफ्तर बंद रहेंगे। इनमें सरकारी विभाग, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, स्थानीय निकाय और himachal pradesh सचिवालय भी शामिल है। इसी के साथ दूसरा फैसला ये भी है कि काम के 5 दिनों में इन दफ्तरों में अटेंडेंस 50% रहेगी, यानी दफ्तरों में आधे कर्मचारी ही आएंगे। सरकारी दफ्तरों में क्लास 1 और क्लास 2 के अधिकारी रोज दफ्तर आएंगे, जबकि 50% कैपेसिटी का आदेश क्लास 3 और क्लास 4 के लिए ही है। हालांकि ये दोनों फैसले इमरजेंसी सेवाओं वाले दफ्तरों में लागू नहीं होंगे। इमरजेंसी वाले विभागों में स्वास्थ्य, पुलिस, फायर, बैंक, बिजली, water and sanitation, public transport, telecom, excise, budget और अन्य शामिल है, जो इंसिडेंट सेवाओं से संबंधित है। ये आदेश हिमाचल हाई कोर्ट पर भी पूरी तरह से लागू नहीं होंगे, क्योंकि हाई कोर्ट इस बारे में अलग से आदेश करेगा। राज्य में सभी तरह के धार्मिक आयोजन पर पूरी तरह बंद रहेगा। अन्य समारोहों जैसे एकेडमिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक और राजनीतिक कार्यक्रमों में 50% कैपेसिटी और इंडोर व्यवस्था में अधिकतम 100 लोगों को ही अनुमति होगी। ओपन स्पेस और आउटडोर में क्षमता के 50% और अधिकतम 300 लोग ही शामिल हो पाएंगे। इस तरह के आयोजन के लिए एसडीएम से मंजूरी लेना जरूरी होगा। इन सभी कार्यक्रमों में कोविड-19 प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। सभी तरह के धार्मिक संस्थानों में लंगर, कम्युनिटी किचन और धाम पर बैन रहेगा। सरकार की ओर से जारी ये आदेश 24 जनवरी तक प्रभावी रहेंगे। इसी बीच मुख्यमंत्री ने 15 जनवरी तक अपने सभी सार्वजनिक कार्यक्रम स्थगित कर दिए हैं। वे इस दौरान सुलह, बड़सर और नदौन जाने वाले थे। फोरलेन के काम से 12 मकानों में दरारें, घुमारवीं के कल्लर गांव में जमीन की कटाई से मंडराया संकट। कीरतपुर नेरचौक फोरलेन के निर्माण कार्य के चलते ग्राम पंचायत बहना जट्टा के तहत आने वाले गांव कल्लर में करीब एक दर्जन मकानों में दरारें आ गई है। साथ ही लगती भूमि में भूस्खलन शुरू हो गया है। प्रेमलाल पुत्र बख्शीराम, श्रवण कुमार पुत्र निक्काराम, प्रदीप कुमार पुत्र श्रवण कुमार, सुनील कुमार पुत्र प्रेमलाल, बर्फी देवी पत्नी काला राम, भगत राम पुत्र निक्का राम, कृष्ण लाल पुत्र काला राम, रमा भाटिया पत्नी शिवराम भाटिया, भगवंत कौर पत्नी प्यारेलाल भाटिया और रामलाल पुत्री बख्शी राम ने कहा कि हमारी जमीन के साथ फोरलेन के लिए कटान का कार्य चला हुआ है।
जिसमें बड़ी बड़ी मशीनों के वाइब्रेशन कंपन होने से उनके मकानों, गौशाला, रसोई घर, शौचालय आदि में दरारें आ गई हैं। वहीं कुछ दिनों से हो रही लगातार बारिश से भूस्खलन भी शुरू हो गया है, जिससे मकानों को खतरा और ज्यादा बढ़ गया है। साथ लगती पहाड़ी से बड़े बड़े पत्थर गिर रहे हैं। लोगों का कहना है कि पहले वे भाखड़ा विस्थापित है तथा अब फोरलेन की जद में उनके मकान आ गए हैं। उन्होंने जिलाधीश से मांग की है कि इस गांव का दौरा कर लोगों को आ रही परेशानी से निजात दिलाई जाए। उधर बहना जट्टा पंचायत के प्रधान मनमोहन सिंह ने बताया कि प्रेमलाल का मकान के खतरे को देखते हुए फोरलेन कंपनी ने उस परिवार को दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया है तथा खाने पीने का प्रबंध भी कंपनी ही करेगी। उन्होंने जिलाधीश से मांग की है कि प्रभावित परिवारों की समस्या को देखते हुए उचित कदम उठाए जाए। कल गरजेगा भारतीय किसान संघ, लागत अधिकारी लाभकारी मूल्य के लिए प्रदेश भर में प्रदर्शन। लागत अधिकारी लाभकारी मूल्य की मांग और प्रदेश स्तर पर किसानों की मांगों को देखते हुए भारतीय किसान संघ himachal pradesh द्वारा 11 जनवरी को विकास खंडों पर धरना प्रदर्शन किए जाएंगे। साथ ही इस मांग को पूरा करने के लिए भारत के राष्ट्रपति और himachal pradesh के राज्यपाल को ज्ञापन सौंपने जा रहा है। भारतीय किसान संघ himachal pradesh के महामंत्री सुरेश ठाकुर ने कहा कि भारत सरकार ने हाल ही में जब 3 कृषि कानून संसद में पास किए थे, उन कानूनों में संशोधन की मांग रखते हुए किसानों को उसकी उपज का लागत आधिकारिक लाभकारी मूल्य प्राप्त हो, उसको लेकर मांग रखी गई थी। साथ ही लागत आधिकारिक लाभकारी मूल्य को उन तीनों कानूनों में शामिल करने की भी मांग रखी गई। इसके लिए भारतीय किसान संघ ने सितंबर 2020 में पूरे भारतवर्ष में 20,000 ग्राम समितियों से पारित प्रस्ताव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को प्रेषित किए थे, लेकिन सरकार की ओर से उस दिशा में कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया। परिणाम स्वरूप दूसरे चरण में 8 सितंबर 2021 को भारतीय किसान संघ ने देश के 513 जिला केंद्रों पर धरना प्रदर्शन कर दोबारा प्रस्ताव जिला इकाइयों में पारित कर प्रधानमंत्री व कृषि मंत्री को भेजे, लेकिन एक बार फिर इस ओर सरकार का ध्यानाकर्षण करते हुए ये मांग अब तीसरे चरण में पहुंच गई है, जिसके तहत 1 से 10 जनवरी तक गठित ग्राम समितियों में बैठकें कर किसानों में जन जागरण किया जा रहा है। 11 जनवरी को हर विकास खंडों से लागत आधारित लाभकारी मूल्य प्राप्ति की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन का निर्णय लिया है। तो मैं शिल्पा शर्मा आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद। देखते रहिए hill quest news channel. Like, share, subscribe करना ना भूलें।